तुम लोगों ने कविता और गीत पढ़े हैं कविता और गीत अपनी लायात्मक्ता के कारण संगीत के कारण मानों हर्दें को छूते हैं इनमें कथन को वो रूप दिया जाता है जो संगीत के कारण लैब अद्धता के कारण मानों पर अत्यधिक प्रभाव डालते हैं वास्तों में कविता और गीत काव्वे के ही रूप है काव्वे किसी कथन को ऐसा रूप प्रदान करता है या यूँ कहले जे काव्वे में किसी कथन को आकरशक, मोहक और सुन्दर बना कर प्रस्तुत किया जाता है ताकि मानों हर्दें पर वो विशेश प्रभाव डाल सके जब हम काव्वे की बात करते हैं तो काव्वे अपने मोटे मोटे तीन रूपों में हमारे समक्षो पस्तित होता है पद्यकाव्वे, गद्यकाव्वे और चम्पो काव्वे जब पद्यकावी की बात करते हैं तो हम पद्यकाव्वे में छंद के नियमों का पालन करते हैं उसमें संगीत तत्व लाने का प्रयास करते हैं और लाय गत्य के साथ उसे प्रस्तुत किया जाता है गद्य के अंतर गद्य कथन को सामान रूप दिया जाता है कुछ समाजोचब तो यहां तक कहते हैं कि वास्तों में पद्य है कथन का नर्तन और गद्य है कथन की सामान रूप दिया नर्तन जो नर्त्य है वो ज़्यादा रोचक होता है आकर्शक होता है उसी प्रकार पद्य अधिक रोचक होता है कावे का तीसरा रूप है चंपू और चंपू के बारे में लोगों का कथन है कि गध्य-पध्य-मयंग कभ्यम चंपूरित्य विधियते जो काभ्य गध्य-पध्य दोनों से उप्त हो और इस कोट में प्रायान नातक आते हैं जिनमें कतोप कथन या जिनमें संबाद गध्य में भी होते हैं और कहीं-कहीं भावा तिरे को जगाने के लिए भाव को अधिक प्रभावी बनाने के लिए कथन को अथवाज संबाद को पद्य में प्रस्तूत कर दिया जाता है इसलिए नाटक में गद्य पद्य दोनों का प्रयोग होता है इसलिए नाटक को चम्पू कावे की कोटि में रखा जाता है अब देखिए पध्य कावि को पुना दो रूपों में प्रस्तूत किया गया है प्रबंद कावि और मुक्तक कावि प्रबंद से अभी प्राहय जिसमें कथा सूत्र को केंद्र मान कर छंदों को बांधा जाता है जिस कावि के चंद कथा को करम से लेकर कथा सूत्र को लेकर बंदे होते हैं जिनके चंदों का करम बदला नहीं जा सकता है वे प्रबंद कावि है प्रबंद कावि में चंदों के करम को बदल देने से कथा विक्रत हो जाएगी कथानक दूशित हो जाएगा तो प्रबंद कावे में कथा सूत्र को केंद्र मान कर या कथा सूत्र को लेकर छंदों को पिरोते हैं जबकि मुक्ता कावे में स्वतंत्र भाव को विक्त करते हैं छंद प्रतेक छंद अपने में पूर अर्थ को विक्त करने वाला होता है कहीं कहीं तो आलोचको ने गहा कि महाकाव्य ये प्रबंद काव्य विस्तिरत बनस्थली है किन्त मुक्टक काव्य एक सजा हुआ गुलदस्ता है मुक्तक काव्य अपेक्शाकर्थ अधिक सुंदर है और एक देशी है अपने एक छंद में संपून अर्थ को वेक्त करता है अब जब आप प्रबंद कावे की बात में आवें तो प्रबंद कावे के भी दो भेद हैं महा कावे और खंड कावे महा कावे अप एक चाकरत व्यापक दारना को लेकर लिखा जाता है कहा जाता है व्यक्ति के जीवन के एक व्यापक छेत्र को हम लेते हैं रामचेर्ट मानस को लेलीजी, कृष्णायन को लेलीजी, मैटली शनुकुप्त के साकेत को लेलीजी यह ऐसे काव्य है, जीवन के विबिध पक्षों, जीवन के विबिध अंगों और प्रकृति के नाना व्यापारों का चित्रन होता है कहीं सन्द्या का वरनन है कहीं सुरूदय का वरनन है कहीं सरिता का वरनन है कहीं परबत का वरनन है कहीं आशीरवाद का वरनन है तो कहीं प्रणाम का वरनन है आईसी स्थितियों में एक और तो जीवन के बिविद पक्षों को लेते हैं और दूसरे उन बिविद पक्षों में किसी उदात चरित्र को ढालने का प्रयास किया जाता है इसलिए जो महावाग कावि की चर्चा होती है तो महाग कावि में जीवन के विविद पक्षों, विविद घाटनाओं, विविद दृष्शों का चित्रों होता है किन्द जिब खंड कावि की बात करते हैं तो ये खंड प्रबंद है प्रबंद का कलेवर तो इसे दिया जाता है प्रबंद की मान्यताएं तो स्विकार करता है कथा वस्तु के संगठन को ये आत्मसाथ करता है कथा को आधार बना कर ही खंड कावि की रचना होती है किन्त महा कावि की भात इसमें न जीवन के व्यापक और विस्तरत रूप का चित्र होता है और नहीं जीवन की विविधताओं का जीवन के अलग-अलग पक्षों का निरूपा होता है खंड कावि में जीवन के एक अंग जीवन के एक अंश अत्वा जीवन की एक गटना का निरूपण होता है यह सत्य है कि प्रबंद काव्य है इसलिए इसकी कथा या इसका कथानक सर्ग में होगा या खंड में होगा या अध्याय में होगा वोई नो कोई उसकी सर्ग बद्दता होगी कांड बद्दता होगी अध्यायवधता होगी किन्तु इसमें विशयवस्तु की विविधता नहीं होगी जब खंड कावी की बात करते हैं हम तो हमें जानते हैं कि खंड कावी खंड प्रवंद वो पद्व रचना है जिसमें कथा संगठन आवश्यक है और जिसमें जीवन के एक अंश घ्रटना अथवा दृष्यका मारमिक उद्गाटन होता है अभिप्रा यहां तीन विंदूं के उर्चंगेत किया गया है एक तो खंड कावी में कथा वस्तु या कथानक होना आवश्यक है बिना कथानक के या कथा संगठन के खंड काविकी रचना नहीं होगी वह किसी जीवन की घटना का क्रमबद कथाबद, कथानकबद चित्र होगा दूसरे यह पध्य बद रचना है महा काविकी बात पध्य में लिखी जाएगी और तीसरी इस्तित यह है कि महा कावे में संपूर जीवन का चित्रन है जीवन के विविद रूपों का चित्रन है खंड कावे में जीवन का कोई एक अंग कोई एक भाव कोई एक गाटना कोई एक स्थित या किसी एक दृष्य का निरूपन किया जाता है अब ऐसी स्थित में एक प्रश्ण सहाज रूप से हमारे आपके सामने उपस्तित हो जाता है कि जो स्थितियां महाकावे की हैं लगबग वई स्थितियां खंड़कावे की हैं तो महाकावे और खंड़कावे में अंतर क्या है? हम आप इस अंतर की और भी एक दृष्ट डालें देखें महाकावे में कता विस्तृत और पून जीवन गाथा होती है जब हम महाकावे की चर्चा करते है तो रामचिर्द मानस को हिले अगर उसके नायक राम है तो राम के अवतार की उनके बाल्यावस्ता की उनके बिवा की, उनके बनगमन की, उनके राज्याविशे की एक लंबी आवधि तक की सांगो पांगो चर्चा की गई जबकि खंडक आवे में ऐसा संभो नहीं जय हनुमान खंडक आवे में हम लेते हैं तो हनुमान की वीरता का चित्र नहीं जय शुबास को अगर लें तो जय शुबास में शुबास के देश की स्वतंतरदा के प्रत एक आंदोलन और उनके उनकी योजना का चित्र नहीं तो महा कावे में विस्तृत जीवन कथा होती है जबकि खंडक आवे में जीवन के एक आंश का निरूपन किया जाता है दूसरी इस्तित यह है कि महा कावे में सभी रशों का वरन आवशिक है महा कावे कार यह बार बार स्विकार करते हैं एक एवो भवेदंगी शंगारो वीर एववा अंगी रश के रूप में तो शंगार और वीर का दिरूपन होगा अर्तात जो अंगी रश है वो यह तो शंगार रश होगा या वीर रश होगा कहिंगे चर्चा है शंगार वीर शंताना में को अंगी रशे श्यते प्रधान रश के रूप में शंगार रश होगा वीर रश होगा अथवा शंतर रश होगा किन्तु अंग रूप में अंगानी जो सर्वे रसा अंग रूप में सारे रसों की चर्चा होगी किन्तु खंड कावे में सीमा छोटी होने के कारण केवल एक रस की चर्चा होती है वही प्रधान रजव वही सर्वस्व है उसी का मारमिक रूप से नुरूपन किया जाता है हल्दी घाटी आप लोग उने पढ़ा है हल्दी घाटी में जब चित्रण गया जाता है तो चेतक को लेकर महाराना प्रदाव जब गुमते हैं हाई यही रहा अब यहां नहीं वो वहाई रहा अब वहां नहीं थी जगह न कोई जहां नहीं किस अर्य मस्तव पर कहां नहीं एक ही बहाव का भिकास करते चले जाते हैं नाना बहाव की संयोजना नहीं होती है और तीसरी स्थिति है, वीविदिता का निरूपन इश्ट है, जो महा का भी चर्चा करेंगे तो एक मुख्य कता के साथ, आधिकारिक कता के साथ एक प्रासंढ़िक कता भी होती है जिसको जोटकर जीवन के अनेक पक्षों, जीवन के अनेक रूपों के साथ प्रकृति की भी अनेक स्थितियों का दिरूपन करते हैं, कहीं संध्या का वरन्न है, तो कहीं प्राता का वरन्न है, कहीं कलकल निनाद करती हुई स्वरिता का वरन्न है, तो कहीं बरक्षों पर चाहते हुए पक्षियों की चर्चा की गई, किन्तु खंड कावे की बात करते हैं तो खंड कावे में कलेवरी इतना विस्तित नहीं होता है कि उसमें सारे रसूं के साथ या सारी परिस्तितियों का चित्रण किया जाए वहां तो केवल एक सीमित खेत्र है उस सेमित खेत्र में एक परिस्थित और उसी का चित्रन के आता है एक बात यहां उलेक कर देना है खंड कावे में जिस किसी घटना या जिस किसी परिस्थित या जिस किसी दृष्य का निरूपन होगा उसकी मारमिकता के साथ प्रस्तूत आवश्यक यह आवश्यक है कि उस भाव का ऐसा निरूपन किया जाए उस भाव का इस अतिरेक के साथ चित्रन किया जाए कि एक बार पाठक, स्रोता, अधवा कहीं अगर उसको नाटकी रुख दिया जाएका तो दर्शक उस भाव के साथ अपने को ऐसा जोड़ दे कि उसके साथ आत्म साथ हो जाए इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि खंड कावे के अंतरगत जीवन के एक अंश, एक अंग अत्वा एक दृश्य का मारमिक चित्रन होता है और उस मर्म को उद्गाटित करना आवश्यक है खंड कावे में जीवन और प्रकृत की विविधता का चित्रन संभोध है तुम लोगों ने देखा है महा कावे में जीवन के विविधत रूपों का चित्रन है और प्रकृत के विविधत रूपों का चित्रन है किन्तु खंड कावे की सीमा अपएक्षाकृत लगू है छोटी है इसलिए खंड कावे में न तो जीवन के विविध रूप चित्रत हो सकते हैं और नहीं प्रकृत के विविध रूप चित्रत हो सकते हैं इस प्रकार तुम लोगों ने महा कावे और खंड कावे के अंतर को भी अच्छी तरह समझ लिया है